दोस्तों, जिस टाइम पर हमने किसी भी फसल पर जब छिड़काव करते हैं दवा को, तो उस समय चाहे कोई भी फसल हो, मिर्च हो, टमाटर हो, चाहे लौकी हो, कद्दू, खीरा, कोई भी फसल में जब हम स्प्रे करते हैं तो उस समय जो आप लोगों को फसल दिखाई देना पड़ता है, उस समय किसान भाई बहुत सारे कमेंट करते हैं कि ये जो वैरायटी है ये कौन सी वैरायटी है, या फिर ये भी पूछते हैं कि किसान भाई कौन सी वैरायटी अच्छा होता है ताकि हमारा जो फसल है वो अच्छी से पैदावार मिले, ताकि ज़्यादा पैसा मिले। तो इसीलिए आज हम एक वीडियो लेकर आ गए हैं, जिस वीडियो में आप लोगों को डिटेल्स में बताएंगे कि कौन सी वैरायटी को आप लोगों को लगाना है, या फिर कौन सी वैरायटी अच्छा पैदावार देगा, कौन सी वैरायटी में रेट ज़्यादा मिलेगा, या फिर कौन सा वैरायटी सबसे बेस्ट होगा। इसीलिए आज हम डिटेल्स में बात करेंगे वैरायटी के बारे में, यानी कि वैरायटी जिसको नहीं पता है उसको बोलते हैं किस्म। तो किस्म के बारे में पूरे डिटेल्स में बताएंगे, जैसे कि लौकी का किस्म कौन सी अच्छा होता है, खीरा का किस्म कौन सी अच्छा है, या फिर जो बैगन का किस्म है वो कौन सी अच्छा है। तो वीडियो को आप लोगों को लास्ट तक देखना है, बट उससे पहले अगर हमारे इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे वीडियो डालते रहते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला नंबर पे जो हमने वैरायटी ली है वो है खीरे का। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, ये एक सेमिनी सीड का मालिनी और एक है उत्तम पचपन, जो कि बहुत ही अच्छा एक पाउजा सीड का खीरे के वैरायटी है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर उत्तम पचपन की अगर बात की जाए तो देखिए ये जो वैरायटी है ये आप लोगों को इसका जो कलर है वो थोड़ा सा ग्रीन टाइप ज़्यादा देखने को मिलेगा, यानी कि आप लोगों को देसी वैरायटी जो होता है उस टाइप का ज़्यादा देखने को मिलेगा, जिस वजह से मंडियों में आप लोगों को जल्दी से जल्दी बिकता है और अच्छे रेट में बिकता है। तो ये जो वैरायटी है ये बहुत ही अच्छा वैरायटी है। अभी आप लोग अगर लगाना चाहते हैं हाइब्रिड वैरायटी को तो ये उत्तम पचपन को अगर लगाते हैं तो बहुत ही बेस्ट रिजल्ट इसमें देगा। और हाँ, उसके साथ एक वैरायटी हमने लिया है सेमिनी सीड का जो मालिनी, ये एक बहुत ही पॉपुलर वैरायटी है। ये भी एक खीरा के हाइब्रिड वैरायटी है। इसको भी आप लोग लगाकर बहुत ही अच्छा पैसा ले सकते हैं, बहुत ही अच्छी आमदनी ले सकते हैं। और उसके साथ अगर आप लोगों के उधर और भी कोई अच्छी वैरायटी चलता है तो उसको भी आप लोग लगा सकते हैं। ऐसा नहीं कि हमने जो वैरायटी बताया उसी को आप लोगों को लगाना है। और उसके साथ साथ दोस्तों हमने जो दूसरा वैरायटी के बारे में बात करेंगे वो है, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, ये है लौकी का वैरायटी। ये जो दो वैरायटी हमने लिया है ये हमारे इधर बहुत ही अच्छा चलता है। बाकी आप लोगों को उधर कैसा चलता है आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो ये जो दोस्तों हमने दो वैरायटी लिए हैं लौकी का, ये बहुत ही अच्छा वैरायटी है। अगर आप लोग छोटे साइज का लौकी को लगाना चाहते हैं, थोड़ा सा छोटा, इस वीडियो में आप लोग जो देख पा रहे हैं इसका साइज कुछ इस तरीके से होता है और इसका जो कलर है, इसका जो रंग है वो बहुत ही अच्छा होता है और इसका जो पैदावार है किसानों को बहुत ही ज़्यादा देता है। हाँ, लेकिन इसमें एक दिक्कत होता है कि अगर आप लोग इसको लगाते हैं पैदावार तो काफ़ी अच्छा देता है, लेकिन इसका जो मेन प्रॉब्लम होता है थोड़ा बहुत ये मरने का शिकायत आप लोगों को देखने को मिल सकता है। इसीलिए इस वैरायटी को थोड़ा लगाने से पहले आप लोग सोच लीजिएगा।
तो दूसरा जो वैरायटी है वीएनआर का हारुना, ये एक बहुत ही अच्छा वैरायटी है, लेकिन इसका जो साइज है वो कुछ इस तरीके से थोड़ा सा बड़ा आकार का होता है, यानी कि थोड़ा लंबाई ज़्यादा होता है, लेकिन इसका भी फल बहुत ही अच्छा होता है और इसमें मरने का शिकायत कोई भी दिक्कत नहीं है। इसमें आप लोगों को बहुत ही अच्छा रिजल्ट दे देगा। बाकी आप लोगों को उधर कोई भी वैरायटी अगर अच्छा चलता है तो आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट जो वैरायटी हमने बात करेंगे वो है यहाँ पर करेला का वैरायटी, जो कि अभी इस समय पर इस आकाश को अगर अगर लगाते हैं, बीएनआर का आकाश बहुत ही अच्छा वैरायटी है, पॉपुलर वैरायटी है, लगभग इंडिया में सभी बड़ा-बड़ा किसान इस वैरायटी को लगाते हैं। इसका जो फल होता है वो इस टाइप का होता है, जैसे कि आप लोग वीडियो में देख पा रहे हैं, और इसका जो रंग है वो भी अच्छा है, इसका जो कांटे होता है वो भी अच्छा होता है और इसका फलन आप लोगों को बहुत ही अच्छा मिलेगा। इस वैरायटी को करेला के लगाना चाहते हैं तो आप लोग लगा सकते हैं। आप जो नेक्स्ट वैरायटी के बारे में बात करेंगे वो होता है ननुआ, यानी जिसको स्पॉन्ज गोड बोलते हैं, जो कि वीएनआर कंपनी का आलोक नाम पे आता है। दोस्तों आप लोगों को एक चीज बता देते हैं, अगर आप लोग ननुआ यानी स्पॉन्ज गॉड को लगाना चाहते हैं तो लगभग जितना वैरायटी है सबसे अच्छा जो वैरायटी हमको लगा है वो है वीएनआर का आलोक। ये वैरायटी इसमें खास बात ये है कि लंबे समय तक ये रिजल्ट देता है, यानी कि अगर आप लोग दो से चार बार हार्वेस्टिंग कर लिया तो ऐसा नहीं कि ये खत्म हो जाएगा। ये आप लोगों को लगभग अगर पानी सही से खाद देते हैं, सही से पानी देते हैं तो लगभग आप लोगों को छः से सात महीना तक ये हार्वेस्टिंग देगा। ये हमने अपने फील्ड में देखे हैं तभी आप लोगों को ये जानकारी दे रहे हैं। और इसका जो फलन है वो काफ़ी अच्छा है, इसका जो साइज है वो भी काफ़ी अच्छा है, कलर है वो भी काफ़ी अच्छा है, सब में बहुत ही अच्छा ये रिजल्ट देता है, तभी इसको हमने लिया है। तो आप लोग इसको आराम से लगा सकते हैं अगर स्पॉन्ज गोट को लगाना चाहते हैं। अब नेक्स्ट जो वैरायटी के बारे में बात करेंगे वो है बहुत ही अच्छा एक बैगन का वैरायटी, जो कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं। ये है लाल कलर का, जो कि सानग्रो का 704 नाम का, और एक हमने लिया है जेके का अस्सी इकतीस नाम का वैरायटी। दोनों वैरायटी बहुत ही अच्छा है। देखिए ये जो है ये लाल कलर का होता है, फोटो में तो आप लोग देख ही पा रहे हैं, और ये ग्रीन कलर का होता है। लेकिन अगर आप लोगों का हार्वेस्टिंग की बात किया जाए तो इसमें जो हार्वेस्टिंग देता है वो बहुत ही अच्छा देता है, लंबे समय तक देता है। और इसमें हार्वेस्टिंग शुरुआत में आप लोगों को दो तीन तोड़ा बहुत ही ज़्यादा देगा, लेकिन धीरे धीरे इसका जो हार्वेस्टिंग है वो कम होता चला जाएगा, जिस वजह से उसका जो साइज है वो भी छोटा होता चला जाएगा। इस कारण से इसको लगाना थोड़ा सा आप लोगों का टेंशन का बात है, लेकिन आप लोग अगर इसको लगाते हैं तो इसमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा, बहुत ही अच्छे। अगर आप लोग जितना भी तोड़ाई करेंगे इसमें साइज भी कोई भी छोटा नहीं होगा, एक जैसा आप लोगों को साइज दे देगा। इस लेकिन इसमें एक डर क्या है पता है, इसमें सबसे बड़ी जो दिक्कत होता है वो होता है मरने का शिकायत, क्योंकि इसको अगर आप लोग लगाते हैं तो आ, मरने का शिकायत ही रहता है। लेकिन इसमें एक चीज़ है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर दो हज़ार सीड है, लेकिन 2000 सीड में से अगर आप लोगों का तीन चार सौ बैगन का पैदा रह जाता है अगर आप लोगों का प्लॉट में, तो उसमें जितना हार्वेस्टिंग देगा पूरा खर्चा आपका उठा देगा ये तीन चार सौ पौधा। आप लोग सोच लीजिए कि कैसा हार्वेस्टिंग देता है। तो इस मामले में काफ़ी अच्छा है। लेकिन जेके अस्सी इकतीस जो वैरायटी है, ये आप लोगों का बरसात के मौसम में चाहे कितना भी बारिश हो, चाहे कितना भी धूप हो, ये आप लोगों का मरने का शिकायत नहीं देखने को मिलेगा। तो दोनों में से दोनों काफ़ी अच्छा है, आप लोग दोनों में से किसी को एक को लगा सकते हैं। बाकी आप लोगों को उधर जो भी वैरायटी चलता है आप लोग उसको भी लगा सकते हैं। अब जो नेक्स्ट वैरायटी हमने लिया है वो है, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं बी एन आर का जम्बो, जो कि कद्दू का एक बहुत ही अच्छा वैरायटी है, यानी कि पंपकिन की एक बहुत ही अच्छा वैरायटी है। ये जो पंपकिन है दोस्तों थोड़े बड़ा आकार का होता है, जैसे कि आप लोग इस वीडियो का फुटेज में आप लोग देख पा रहे हैं, इसका जो साइज है वो काफी बड़ा होता है। अगर आप लोग सही से इसका पौधे को बनाते हैं तो लगभग 12 से 15 केजी तक एक फ्रूट का, एक फल का साइज हो जाएगा। तो बड़ा अगर कद्दू लगाना चाहते हैं तो बी एन आर का जम्बू को आराम से आप लोग लगा सकते हैं। अब दोस्तों नेक्स्ट जो वैरायटी हमने लिया है वो है, यहाँ पर देख सकते हैं भुट्टा, जो कि यहाँ पर बी एन आर सीड का जो बयालीस छब्बीस नाम का एक वैरायटी है, ये भी एक बहुत ही अच्छा वैरायटी है। और इसका जो खासियत है ये है, अगर आप लोग इसको जल्दी से लगाना चाहते हैं और जल्दी से हार्वेस्टिंग लेना चाहते हैं तो बी एन आर का बयालीस छब्बीस वैरायटी को आप लोग लगा सकते हैं। और इसका जो फल होता है वो एक कान में दो फल होता है, जिस वजह से इसका जो रिजल्ट है वो काफ़ी अच्छा होता है। और इसका जो दाने होता है वो लास्ट तक पूरा भर लेता है, जिस वजह से किसानों को और भी अच्छा लगता है इस वैरायटी को लगाने से। तो इस वैरायटी को अगर आप लोग भुट्टे के मामले में लगाते हैं तो काफ़ी अच्छा इसमें दे देगा। आप दोस्तों नेक्स्ट जो वैरायटी हमने लिया है, जो कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं मूली का वैरायटी। तो मूली के मामले में अगर आप लोग जल्दी से हार्वेस्टिंग लेना चाहते हैं, यानी कि 30 से 35 दिन के अंदर आप लोगों को पैसा लेना चाहते हैं मूली की खेती करके, तो आप लोग सनगुरु का आर तैंतीस वैरायटी को लगा सकते हैं। काफ़ी अच्छा वैरायटी है, इसका जो साइज है वो भी अच्छे है, इसका जो पत्ते है वो पालक पत्ते है, जिस वजह से इस मूली का वैरायटी को लगाकर आप लोग अच्छा खासा पैसा इसमें से ले सकते हैं। तो जितने सारे हमने वैरायटी आप लोगों को बताया दोस्तों, इस वैरायटी को आप लोग लगा सकते हैं। और दोस्तों अगर आप लोग बोलेंगे कि भाई आपने तो मिर्च का वैरायटी के बारे में बताया नहीं, लेकिन आप लोगों को बता देते हैं मिर्च के वैरायटी के बारे में। कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो स्पेशल डाल दिया था कि मिर्च का वैरायटी कौन सी अच्छा होता है, कौन सी अच्छा लगाना है। उसके लिए यहाँ पर आई बटन पर एक लिंक डाल दे रहे हैं, इस लिंक को क्लिक करके आप लोग मिर्च के वैरायटी के बारे में देख सकते हैं। बाकी इस वीडियो में हमने जितने वैरायटी के बारे में बात की है, इसमें से आप लोग किसी को ले सकते हैं और लगा सकते हैं। और बाकी आप लोगों के उधर जो भी वैरायटी अच्छा लगता है, जो भी अच्छा चलता है, उसी वैरायटी को भी लगा सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही वैरायटी के बारे में। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को एक जरूर लाइक कर दीजिएगा। और अगर आप लोगों का फिर भी कुछ मन में सवाल है तो आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। बाकी इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसा वीडियो डालते रहते हैं।